दोस्तों, मोटापा हमारे शरीर पर बहुत ही गंभीर असर डालता है। ये एक बीमारी तो है ही है, साथ ही साथ एक बीमारियों का गुच्छा है। ये अपने साथ साथ हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियों को लाता है, जैसे कि high sugar, high BP, stroke, ischemic heart disease यानी हार्ट के रिलेटेड बीमारियां यानी दिल की बीमारियां, और ये हमारे शरीर में थायराइड जैसी बीमारियों को भी लाता है। ऐसा नहीं है कि कोई जानबूझकर मोटा होना चाहता है, इसके बहुत सारे रीजंस होते हैं, जैसे टाइम की कमी, मोटिवेशन की कमी या फिर नॉलेज की कमी। तो आज की वीडियो में मैं लेके आया हूँ दोस्तों आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा, ऐसी Home remedy जो कि बहुत ज़बरदस्त है। अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके मोटापे को घर बैठे कम करने में काफ़ी फ़ायदेमंद आपके लिए साबित होगी। तो चलिए दोस्तों, फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं वीडियो को। मेरा नाम है डॉक्टर आकिब जावेद और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल डॉक्टर जावेद की दुनिया। दोस्तों, इस Home remedy को बनाने के लिए चाहिए हमें तीन इंग्रेडिएंट। नंबर वन है दालचीनी और नंबर दो है लवंग और नंबर तीन है ज़ीरा। ये तीनों हमारे किचन में हमें इजीली मिल जाते हैं। तो आपका सवाल ये होगा कि सर ये तीन इंग्रेडिएंट ही क्यों इस Home remedy के अंदर, बाकी भी बहुत सारे ऐसे हर्ब्स हैं जिसको आप यूज़ कर सकते थे, फिर अपने इन तीन इंग्रेडिएंट्स को ही क्यों बताया? तो चलिए हम एक एक करके इन पर बात करते हैं। देखिए, दालचीनी के बारे में बात करते हैं पहले। दालचीनी जो जो होती है इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर होता है और जब हम दालचीनी को खाते हैं तो ये हमारे पेट को लंबे समय तक फील कर देती है, जिससे कि हमें बहुत लंबे समय तक भूख नहीं लगती। और दालचीनी हमारे शरीर में metabolism को बढ़ाती है और दालचीनी को पचाने के लिए हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि हमारे बॉडी के बहुत ज़्यादा कैलोरीज बर्न हो जाते हैं। और नंबर दो, हमने लवंग इसलिए इस्तेमाल किया है कि लौंग जो होती है ये भी हमारे शरीर में metabolism को बढ़ाती है और metabolism का डायरेक्ट रिलेशन होता है Obesity से, मोटापे पे, मोटापे से। ज़्यादा metabolism अगर मतलब हमारे शरीर का metabolism अच्छा है, मतलब हमारे में, हमारे शरीर में Obesity के चांसेस बहुत कम है। अगर metabolism लो रहता है, हमारे हमारे पाचन शक्ति हमारे बॉडी के अंदर कम रहती है, metabolism कम रहता है, तो हमारे बॉडी में मोटापे के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए हमने यहाँ पे लवंग का इस्तेमाल किया। और नंबर तीन, हमने ज़ीरा इस्तेमाल किया है, क्योंकि देखिए ज़ीरा जो होता है ये हमारे शरीर में जो ज़िद्दी चर्बी होती है, जैसे कि हमारे तोंद के पास तो पेट की चर्बी जो होती है उसको कम करने में काफ़ी फ़ायदेमंद है। और ज़ीरा भी जो है दोस्तों हमारे शरीर में metabolism को बढ़ाता है। तो ये तीनों इंग्रेडिएंट metabolism को बढ़ाते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे इस Home remedy के अंदर इन तीन इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले सेगमेंट के ऊपर इस वीडियो के कि हमें इस Home remedy को कैसे बनाना है। देखिए, इस Home remedy को बनाने के लिए हमें दालचीनी, लवंग और ज़ीरे तीनों को हमें 50-50 ग्राम में लेना है और 50-50 ग्राम में लेकर हमें इसको मिक्सी में अच्छी तरह से घुमा लेना है और मिक्सी में घुमा के हमें इसको इसका अच्छे से एक पाउडर बना लेना है। आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी ले सकते हैं, आप हंड्रेड हंड्रेड ग्राम भी ले सकते हैं, आप टू हंड्रेड हंड्रेड ग्राम भी ले सकते हैं, लेकिन मेक श्योर करें तीनों इंग्रेडिएंट इक्वल क्वांटिटी में हो। और जब आप इसमें मिक्सी को मिक्सी में इसमें घुमा लेके इसका अच्छे से पाउडर बन जाता है, तब आप इस पाउडर को एक एयर टाइट कंटेनर के बॉटल के अंदर आप स्टोर कर लें। और अगली सुबह जब आप उठें तो आपको एक गिलास पानी के अंदर इस जो आपने पाउडर बनाया है इस पाउडर को एक चम्मच एक गिलास पानी के अंदर आपको उबालना है।
और आपको तब तक उबालना है इसको कि जब तक वो तीन चौथाई ना रह जाए, मतलब एक ग्लास को जो आपको इतना उबालना है कि जब तक कि वो आपके चाय के कप जितना यानी कि थ्री फोर्थ ना बच जाए। और जब तक वो थ्री फोर्थ बच जाए उसको क्या करना है, आपको अच्छे से छान लेना है। और छान लेने के बाद आप उसको कप में उसको थोड़ा कुनकुना होने के लिए छोड़ देना है। और जब वो कुनकुना हो जाए तब आपको उसमें शहद मिलाना है, अपने टेस्ट के अनुसार एक या डेढ़ चम्मच आप शहद उसमें मिला सकते हैं। अगर आप डायबिटीज़ हो तो आप शहद की जगह आप इस्तेमाल कर सकते हैं कोई भी तरह का स्टीविया, यानी कि शुगर फ्री स्टीविया आप किसी तरह का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपको इस बनाए हुए डेकोक्शन को, इस हर्बल रेमेडी को, इस डेकोक्शन को आपको धीरे धीरे करके सिप बाय सिप करके घूंट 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 करके आपको सुबह खाली पेट पीना है, नाश्ते से आधा घंटा या 45 मिनट पहले, और शाम में भी डिनर से पहले खा 45 मिनट्स तो आधा घंटा पहले आपको लेना है। इसको आपको दिन में दो बार लेना है। तो आपका अब अगला सवाल ये होगा कि सर हमें इस इस डेकोक्शन को, इस Home remedy को कितने दिन तक इस्तेमाल करना है? तो आपको इसको तीन महीने के लिए इस्तेमाल करना है, लेकिन आपको डे वन से ही इसका आपको असर आपकी बॉडी पे दिखना शुरू हो जाएगा और पहले दिन से ही आपके शरीर में मोटापा बढ़ना बंद हो जाएगा। देखिए दोस्तों, आपको इस Home remedy के साथ साथ आठ ऐसी और चीज़ें हैं जिनको आपका ध्यान रखना है। वो आठ चीज़ें ये है दोस्तों, नंबर वन आपको शक्कर का इस्तेमाल पूरी तरह से बंद कर देना है और नंबर दो आपको मैदे से बनी चीज़ें पूरी तरह से बंद कर देना है, जैसे कि बेकरी प्रोडक्ट्स, बिस्किट, कुकीज़, जो भी चीज़ें मैदे से बनती हैं आपका इस्तेमाल उसको पूरी तरह से बंद कर देना है। और नंबर तीन पैक्ड फूड जैसे लेस, कुरकुरे, चिप्स, जो भी पैक्ड फूड आइटम्स होते हैं उनको पूरी तरह से बंद कर देना। और नंबर चार high calorie drinks. High calorie drinks मतलब जैसे कि Pepsi, Thums Up, Coca Cola, Maaza और पैक्ड फूड जैसे उसका आपका इस्तेमाल पूरी तरह से बंद कर देना। और नंबर पाँच आपको दिन में नहीं सोना है। नंबर छः आपको किसी भी तरह की रेगुलर एक्सरसाइज करनी है 45 मिनट्स के लिए, चाहे वो आप जिम में जाके एक्सरसाइज करना पसंद करते हो या फिर आप वॉक करना पसंद करते हो या फिर आप डांस करना पसंद करते हो, आप किसी भी फॉर्म में हो आपको उसको at least 45 minutes daily regular exercise करनी है। और नंबर सात आपको रात का खाना सोने से चार घंटे पहले खाना है। और नंबर आठ फ्राइड फूड्स यानी कि तली हुई चीज़ें जैसे कि भज्जी, बोंडे, मिर्ची, वड़े या फिंगर चिप्स, जो भी तली हुई चीज़ें होती हैं आपको इनको पूरी तरह से बंद कर देना है। देखिए दोस्तों, जिस तरह एक बाइक दो पहियों के बिना नहीं चल सकती, उसी तरह देखिए दोस्तों ये जो Home remedy है ये बिना दोनों चीज़ों के, Home remedy और जो मैंने आपको आठ चीज़ें बताई, ये दोनों के बैलेंस के बिना ये आपके मोटापे को कम करने में उतनी फ़ायदेमंद नहीं होगी। तो आप Home remedy के साथ साथ जो मैंने आपको आठ चीज़ें बताई है, अगर आप इनका बैलेंस बनाकर चलेंगे तो ये आपके मोटापे को पहले दिन से ही बढ़ने से बंद कर देगी और आप कुछ ही दिनों में आप स्लिम और फिट हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए। एम करते हैं हंड्रेड लाइक्स को, तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक करें अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो। और अगर आपको इस Home remedy से लेकर कोई डाउट है या फिर आपको कुछ खान पान की चीज़ों से डाइट है कि ये मोटापे को बढ़ाती है या कम करती है, तो आप ज़रूर कमेंट करें, मैं आपको उसका जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा।
और इसी के साथ साथ अगर आप चैनल पे नए हैं और आपने वीडियो को चैनल पे पहली बार देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि समय समय पर आपको इसी तरह की हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन की वीडियो मिलती रहे। मेरा नाम है doctor Aqib Javed and thanks for watching the video.